हेलो बेटा, हमने पिछली क्लासेस में पढ़ा कि किस तरह से इलेक्ट्रोकेमिकल सेल डेवलप होते हैं, रिडॉक्स रिएक्शंस होती होती हैं, उसमें ऑक्सीडेशन हो रहा होता है, रिडक्शन हो रहा होता है, ऑक्सीडेशन से इलेक्ट्रॉन रिलीज होते हैं, ठीक है, इलेक्ट्रॉन एक एंड से दूसरे एंड पे ट्रांसफ़र हो रहे होते दो बीकर के अंदर। इलेक्ट्रोकेमिकल सेल पढ़े, इलेक्ट्रोलिटिक सेल पढ़े। तो अब हम उन, उन पर बेस्ड इस पर जो है, इसके बाद ये हमें कैसे पता चलेगा कि कौन सी रॉड जो है आपकी ऑक्सीडाइज होगी, कौन सी रिड्यूस होगी, ये सारी बातें हमने वहाँ करी थी। सेल फॉर्म किए थे बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट इलेक्ट्रोड से। इसके बाद इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज़ के बारे में पढ़ा था कि इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज़ क्या होती है। तो आज हम क्या करेंगे, उन चीज़ों का यूज़ करेंगे न्यूमेरिकल्स के अंदर। तो पहला न्यूमेरिकल 77 आपके सामने है। ये कहता है calculate the standard EMF of a cell which involves the following cell reactions. इसमें साफ साफ दिखाई दे रहा है जो जेड एन है वो जेड एन प्लस टू में कन्वर्ट हो रहा है और जो ए जी पॉजिटिव वो ए जी में कन्वर्ट हो रहा है। तो आपके पास हुआ क्या, जेड एन से कहाँ जा रहा है ये, जेड एन प्लस टू पर, इसका मतलब ये ऑक्सीडाइज हो गया, क्योंकि यहाँ ऑक्सीडेशन नंबर कितनी ज़ीरो और यहाँ पर कितनी आपकी प्लस टू, तो ज़ीरो से टू मतलब ऑक्सीडाइज हो रहा है। और अगर मैं सिल्वर की बात करूँ तो सिल्वर क्या हो रही है, ए जी पॉजिटिव से किस में कन्वर्ट हो रही है, ए जी में कन्वर्ट हो रही है। तो यहाँ पर कितना है प्लस वन और यहाँ कितना है ज़ीरो, तो ये वन से कहाँ जा रही है, ज़ीरो पर जा रही है। क्लियर होगी बात। तो यहाँ तो रिडक्शन हो रहा है बेटा, और ऊपर वाले केस में क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है। तो रिडक्शन और ऑक्सीडेशन दोनों चीज़ें चल रही हैं। अब आगे देखो, given that E naught Z N से जेड एन प्लस टू, मतलब जेड एन से जेड एन प्लस टू का मतलब ऑक्सीडेशन पोटेंशियल है ये, ए जी से ए जी प्लस मतलब ऑक्सीडेशन पोटेंशियल है, ठीक है। और मेरे को निकालना है standard E M F of cell, E naught cell निकालना मुझे, E naught cell standard condition में सेल की जो ई एम एफ है वो निकालना है। तो मैं यहाँ फार्मूला अप्लाई करूँगा E naught cathode minus E naught क्या एनोड, ये फार्मूला मैं अप्लाई कर दूंगा। तो आपको अच्छी तरह पता है कि इस फार्मूले में जो ई नॉट कैथोड और ई not anode होता है उसमें हम रिडक्शन पोटेंशियल यूज़ करते हैं, जबकि दिए क्या है, ऑक्सीडेशन पोटेंशियल दिए। कैसे पता चला, क्योंकि जेड एन से Z N plus two oxidation हो रहा है, हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ए जी से ए जी प्लस ऑक्सीडेशन हो रहा है। ये बात समझ में आती है कि नहीं आती, क्लियर होगी बात कि नहीं होगी, ये चीज़ है। तो अब हम क्या करेंगे, हम निकालेंगे ई नॉट क्या जेड एन प्लस टू से कहाँ जेड एन। तो ये कैसे निकलता है, जो आपके ऑक्सीडेशन पोटेंशियल है उसमें माइनस से मल्टीप्लाई कर दो, तो ये हो जाएगा minus of zero point, sorry zero point seven six, ये हो जाएगा। तो ये आ जाएगा आपका minus zero point seven six volt. इसी तरह आपका ई not A ji positive से क्या, ए जी पॉजिटिव से ए जी, ये कितना आ जाएगा बेटा, ये आ जाएगा प्लस का Zero point eight zero volt, ये इतना आ जाएगा। अब ई not cell के लिए ई not cathode और ई not anode. अब यहाँ पर ये कंफ्यूजन होगा आपको कि कैथोड कौन बनेगा, एनोड कौन बनेगा। तो जिसका रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यू जितनी लो होती है उसका तो होता है ऑक्सीडेशन और वो बनता है एनोड। तो यहाँ कंपटी-, यहाँ कंपटीशन हो गया माइनस ज़ीरो पॉइंट सेवन सिक्स में और ज़ीरो पॉइंट एट ज़ीरो में। तो इस कंपटीशन में लो वैल्यू किसकी है, माइनस की ज़ीरो पॉइंट सेवन सिक्स, इसका मतलब ये ऑक्सीडाइज होगा। क्या होगा, ये ऑक्सीडाइज होगा, ये रॉड गल जाएगी, जिंक की रॉड गलेगी और यही आपका एनोड बन जाएगा। क्या बन जाएगा, एनोड बन जाएगा। वेरी इंपॉर्टेंट, जिसका रिडक्शन पोटेंशियल लो होगा वो रॉड ऑक्सीडाइज होगी, इसका मतलब वो रॉड गलेगी, इसका मतलब वो रॉड एनोड बनेगी। तो इस वाली का क्या होगा, इस वाली का रिडक्शन हो जाएगा, इस वाली का रिडक्शन हो जाएगा और ये क्या बन जाएगी, कैथोड बन जाएगी। तो आपको पता चल गया अब E naught cathode minus E naught anode. तो ई नॉट कैथोड आ गया आपका बेटा zero point eight zero minus E naught anode कितना, माइनस का ज़ीरो पॉइंट सेवन सिक्स। ये माइनस इस माइनस को क्या कर देगा, प्लस कर देगा, बस आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर होगी बात। लेकिन इन क्वेश्चंस में आपको ये ज़रूरी समझना है कि किस रॉड का ऑक्सीडेशन होना है, किसका रिडक्शन होना है, कौन कैथोड बनेगा, कौन एनोड बनेगा, ये सब हम डाटाबेस है आपका, ठीक है। तो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल दिया था, उसको मैंने किस में कन्वर्ट कर लिया, उसे मैंने रिडक्शन पोटेंशियल में कन्वर्ट कर लिया, कर लिया। और इसके बाद चेक कर लिया किसकी वैल्यू लो है, वो मेरा ऑक्सीडाइज होगा और एनोड बनेगा। इसके बाद फार्मूले में वैल्यू अप्लाई करी, आंसर। Got the idea. ये क्वेश्चन देखो बेटा आपके सामने है। A cell is prepared by dipping a copper rod in 1 molar copper sulfate solution and nickel rod in 1 molar nickel sulfate solution. The standard reduction potential, very important, standard reduction potentials, reduction potential दे रखे हैं बेटा आपके, ठीक है। Electrode and nickel electrode are this and this. Copper electrode के लिए दे रखा बेटा E naught C U plus two, reduction potential है तो सी यू प्लस टू से कहाँ जाएगा सी यू, ये दे रखा ज़ीरो पॉइंट थ्री फोर। और इसी तरह से निकिल का दे रखा ई नॉट, रिडक्शन पोटेंशियल है तो एन आई प्लस टू से निकिल, ये कितना दे रखा minus zero point two five. अब जब इन दोनों में कंपटीशन होगा तो नीचे वाली वैल्यू आपकी लो है, निगेटिव है, लो वैल्यू है। क्लियर होगी बात। तो इसका तो होना बेटा हंड्रेड परसेंट क्या ऑक्सीडेशन, तो ये रॉड क्या बन जाएगी, एनोड बन जाएगी। क्या बन जाएगी, एनोड। तो ये रॉड क्या बन जाएगी आपकी, ये कैथोड बन जाएगी। बोलो इतनी बात में कोई दिक्कत है, कोई प्रॉब्लम नहीं। अब क्या करोगे आप, ई not cell निकालोगे। क्या निकालोगे, ई not cell. ये क्या होता है बेटा, ये होता है ई not cathode E naught cathode minus E naught क्या एनोड, ये चीज़ होती है बेटा। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब आगे आओ, ई नॉट कैथोड कितना है, ई नॉट कैथोड है बेटा जीरो पॉइंट थ्री फोर और ई नॉट एनोड की इतना है minus zero point two five. Clear हो गई बात? तो फाइनल आंसर क्या आएगा, ये माइनस इसको प्लस कर देगा, ऐड करके लिख देना ई नॉट सेल निकल आएगा। क्लियर? अब पहला क्वेश्चन क्या है इसका, पार्ट ए, वो क्या कहता है, what will be the cell reaction, cell reaction बताओ। तो सेल के बारे में तो आपको पता चल गया ऑक्सीडेशन किसका हो रहा है, रिडक्शन किसका हो रहा है। इसका मतलब है निकिल का तो ऑक्सीडेशन होना है, तो निकिल किस में कन्वर्ट हो जाएगा, निकिल हो जाएगा एन आई प्लस टू और प्लस दो इलेक्ट्रॉन्स। ठीक है, ये तो हो रहा होगा आपका एनोड पर। और कैथोड पर क्या हो रहा होगा बेटा, ये सेल रिएक्शन हो गई आपकी। कैथोड पर क्या हो रहा होगा, ये जो दो इलेक्ट्रॉन रिलीज किए इसको सी यू प्लस टू ने एक्सेप्ट कर लिया होगा और किस में कन्वर्ट हो गया होगा, सी यू में। ये आपकी कौन सी रिएक्शन हो गई, ये हो गई आपकी कैथोड रिएक्शन। ए पार्ट समझ में आ गया, क्लियर हो गई बात बेटा। इसका बी पार्ट देखो क्या कहता है, ये कह रहा है what will be the standard E M F of the cell. ये तो मैंने कैलकुलेट कर दिया आपके लिए, ये देखो हो गया कि नहीं हो गया, ये चीज़ तो कैलकुलेट होकर के आ गई, ई नॉट सेल निकाल लिया, तो उससे बी पार्ट आपका कंप्लीट है। सी देखो, which electrode will be positive, positive मतलब कैथोड, कैथोड कौन बनेगा, ऑब्वियस सी बात है कॉपर बनेगा। ये देखो कैथोड मैंने पहले ही लिख दिया ना, ये चीज़ कैथोड बनेगी, तो कॉपर का इलेक्ट्रोड जो है वो आपका कैथोड का काम करेगा। How will the cell be represented, cell को कैसे रिप्रेजेंट करोगे, सेल रिप्रेजेंट करने के लिए आपको क्या करना पड़ता है, आपको ये बताना पड़ता है कि ऑक्सीडेशन किसका हो रहा है। तो यहाँ पर जो है आप लिखेंगे निकिल से निकिल प्लस टू, फिर आप साल्ट ब्रिज लगा देंगे और कॉपर प्लस टू से कहाँ कन्वर्ट कर देंगे, कॉपर में कन्वर्ट कर देंगे। ये आपका सेल रिप्रेजेंट हो गया। ठीक है बेटा, तो इस तरह से हम अपनी प्रॉब्लम को आसानी के साथ सॉल्व कर सकते हैं। तो एक एक स्टेप मैंने बता दिया आपको इसमें कि किसका ऑक्सीडेशन होना है, किसका रिडक्शन होना है। ठीक है, E M F of the cell क्या होगा, सेल कैसे रिप्रेजेंट किया जाएगा, पॉजिटिव इलेक्ट्रोड कौन बनेगा, सेल की रिएक्शन क्या होगी। ये चार पार्ट में क्वेश्चन था, ये मैंने क्लियर कर दिया। ठीक है बेटा, ये क्वेश्चन देखो बेटा आपके सामने है, कहता है फॉर the cell zinc से जिंक सल्फेट, कॉपर सल्फेट से कॉपर, सॉरी जिंक का जिंक सल्फेट में डाल रखा है, कॉपर सल्फेट में कॉपर डाल रखा है। ये सेल है आपका, साल्ट ब्रिज यूज कर रखा है। Calculate standard cell potential if the standard state reduction electrode potential, very important, reduction electrode potential दे रखा है इनके लिए, ठीक है, दोनों के लिए। तो E naught copper plus two से कॉपर, देखो बेटा ये कितना दे रखा है, ये दे रखा है आपका 0.34 वोल्ट, ठीक है, ये दे रखा है 0.34 वोल्ट दे रखा है। इसके बाद ई नॉट, अगला कौन सा आपके पास जिंक का है, तो जेड एन प्लस टू से क्या जेड एन, ये कितना दे रखा है 0.76, और वो भी क्या माइनस का, और ये दोनों रिडक्शन इलेक्ट्रोड पोटेंशियल हैं। क्लियर हो गई बात। तो अब पूछ रहा है calculate standard cell potential, standard cell potential मतलब ई नॉट सेल पूछ रहा है। E naught cell, E naught cell क्या होता है, ई कैथोड माइनस ई एनोड, यही तो होता है। अब दिमाग ये कहेगा कैथोड कौन बनेगा, एनोड कौन बनेगा, तो क्योंकि दोनों रिडक्शन पोटेंशियल दे रखे हैं तो इसमें लो वैल्यू कौन सी है, माइनस ज़ीरो पॉइंट सेवन सिक्स। तो ये वैल्यू क्योंकि लो है तो इसका क्या हो जाएगा बेटा, इसका हो जाएगा ऑक्सीडेशन, और ये राड गल जाएगी आपकी, ये डिजॉल्व होना शुरू हो जाएगी, और ये क्या बन जाएगी आपकी, एनोड बन जाएगी। जिसका ऑक्सीडेशन होता है वो रॉड एनोड बनती है। क्लियर हो गई बात। इसके बाद ये वाली अपने आप क्या बन जाएगी, ये बन जाएगी कैथोड। क्या बन जाएगी, ये कैथोड बन जाएगी। समझ में आ गई बात। तो कैथोड का भी आपको पता है इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कितना है, ज़ीरो पॉइंट थ्री फोर माइनस ये कितना, माइनस ज़ीरो पॉइंट सेवन सिक्स। तो ये माइनस इस माइनस को क्या करेगा, प्लस कर देगा, तो ये आ जाएगा zero point three four plus zero point seven six. तो इसको जब ऐड करके लिखोगे तो ये आपका फाइनल आंसर होगा। Got the idea. Next question देखो बेटा आपके सामने, a cell is set up between copper and silver electrode as this and this. If its two half cell work under standard condition, calculate the EMF of the cell. ये देखो बेटा, कॉपर प्लस टू से कॉपर मतलब क्या हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है। एजी प्लस से एजी क्या हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है। इसका मतलब ये क्या दे रखा है, रिडक्शन पोटेंशियल, ये क्या दे रखा है, रिडक्शन पोटेंशियल, कोई दिक्कत नहीं। अब इन दोनों में जब कंपटीशन हुआ तो ये वैल्यू कैसी है, लो है, और ये वैल्यू आपकी हाई है। तो जिसकी वैल्यू लो होती है उसका क्या होता है, ऑक्सीडेशन। वो रॉड क्या बनती है, एनोड। तो इसका क्या होगा, रिडक्शन। ये रॉड क्या बनेगी, कैथोड। क्लियर होगी बात। तो आपको क्या क्या पता है, आपको ई नॉट कैथोड पता चल गया, कितना दिया बेटा, ज़ीरो पॉइंट एट ज़ीरो। और आपको क्या पता है, ई नॉट एनोड पता है, ये वैल्यू कितनी है, ज़ीरो पॉइंट थ्री फोर। ये बात समझ में आएगी नहीं आई, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। अब आपको क्या निकालना है, ई not cell निकालना है। तो ई not cell क्या होता है, ई नॉट कैथोड और माइनस ई नॉट क्या, एनोड। तो कैथोड कितना है, कैथोड है ज़ीरो पॉइंट एट ज़ीरो और एनोड कितना है, ज़ीरो पॉइंट थ्री फोर। तो यहाँ से आप सॉल्व करके फाइनल आंसर तक पहुँच सकते हैं। Got the idea. इस तरह आप फाइनल आंसर तक पहुँच सकते हैं। ये देखो बेटा, ये कहता है the standard EMF of the cell N I से एन आई प्लस टू और कॉपर प्लस टू से कॉपर। यहाँ पर हो रहा है बेटा आपका ऑक्सीडेशन और यहाँ पर हो रहा है आपका रिडक्शन। और इसका ई एम एफ इसने, इसने दे रखा है डायरेक्ट ज़ीरो पॉइंट फाइव नाइन दे रखा है, ई not cell दे रखा है। तो ई not cell ये दे रखा है आपका कितना, ज़ीरो पॉइंट फाइव नाइन। क्लियर है। The standard electrode potential of copper electrode is zero point three four. तो कॉपर का स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल दे रखा है ज़ीरो पॉइंट थ्री फोर। कह रहा है calculate the standard electrode potential of nickel electrode. Nickel का आपको कैलकुलेट करना है, ठीक है बेटा। तो ऑब्वियस सी बात है, ऑब्वियस सी बात है, निकिल आपका एनोड बनेगा। निकिल क्या बनेगा आपका, एनोड। और ये क्या चीज़ है, ये बनेगी आपकी कैथोड। इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। तो ई not cell का फार्मूला क्या बन गया, ई not cell आपका बन गया ई not cathode माइनस ई नॉट क्या एनोड। तो कैथोड के लिए क्या कहोगे, कैथोड के लिए क्या कहोगे भाई, आप दिमाग लगाओ, कैथोड कौन बनेगा इसमें, कैथोड बनेगा आपका, अ, बताता हूँ अभी, ये तो हो गया ई नॉट सेल, सबसे पहले लिख लो zero point four five nine, ठीक है। कैथोड बनेगा कॉपर वाला, ठीक है, और उसका इलेक्ट्रोड पोटेंशियल दे रखा है कॉपर इलेक्ट्रोड का जीरो पॉइंट थ्री फोर, ठीक है। ये एनोड और ये कैथोड, तो कैथोड का हो गया बेटा जीरो पॉइंट थ्री फोर, और एनोड का मुझे पता नहीं, एनोड मेरा कौन सा था, निकिल वाला था, तो ये ई नॉट एनोड है। और ये चीज़ किसके लिए यूज़ हो रही है, ये आपकी निकिल के लिए यूज़ हो रही है, किसके लिए है, निकिल, कोई दिक्कत नहीं। अब आप क्या करो, इस वैल्यू को इस तरफ ले जाओ और इस वैल्यू को इस तरफ ले जाओ, तो ई नॉट एनोड कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा zero point three four minus zero point five nine. तो इसको जब सॉल्व करोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, निकिल का स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल आपको मिल जाएगा। क्लियर होगी बात। तो फार्मूले में कहाँ है, क्या अप्लाई करना है, यहाँ पर अप्लाई करना है आपको। कैथोड के बारे में आपको नॉलेज थी, ये दे रखा है, एनोड आपको नहीं पता था क्या पोटेंशियल है, लेकिन ई नॉट सेल पता था, आसानी के साथ आप कैलकुलेट कर सकते हैं। ये क्वेश्चन देखो बेटा आपके सामने, the E M F of the following cells are, दे रखे हैं E M F of cell, यहाँ पर ऑक्सीडेशन हो रहा है और यहाँ पर रिडक्शन हो रहा है, ठीक है। तो ये क्या बनेगा एनोड, और ये क्या बनेगा कैथोड, और ई नॉट इसका दे रखा है, ठीक है। तो E naught cell is equal to cathode minus anode, तो ई नॉट क्या कॉपर, या E naught cathode copper plus two के लिए, और E naught anode, E naught anode मतलब सिल्वर के लिए, एजी वाले के लिए। क्लियर होगी बात, एजी वाले के लिए ये दे रखा है। ये वैल्यू आपकी जीरो पॉइंट फोर सिक्स और वो भी माइनस में, ठीक है, ये माइनस में दे रखी है ई नॉट, तो ये आ रहा है आपका जा करके ई नॉट कॉपर वाला और माइनस ई नॉट क्या सिल्वर वाला। एक काम खत्म। अब आगे आओ, ये देखो जेड एन से जेड एन प्लस टू है, कॉपर प्लस टू से कॉपर है, ई नॉट इसका दे रखा है। तो ई नॉट सेल ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा ई नॉट कैथोड। कैथोड कौन बन रहा है इसमें, कैथोड बन रहा है बेटा कॉपर वाला, तो ई नॉट कॉपर और माइनस ई नॉट क्या जिंक। क्लियर है। ई नॉट सेल कितना one point one zero, that is equal to E naught C U plus minus E naught क्या जेड एन प्लस टू, ये चीज़ बन रही है। तो कह रहे calculate the E M F of the cell Z N plus two से सिल्वर वाला, यहाँ से यहाँ ये चीज़ है। तो ये कन्फर्म है क्या बनेगा आपका, ये तो बन जाएगा आपका कैथोड, ओ सॉरी ऑक्सीडेशन हो रहा है ना, तो ये एनोड बन जाएगा और ये आपका कैथोड बन जाएगा। ये निकालना है, तो मुझे निकालना है ई नॉट सेल इस वाले केस का क्या जाएगा, ई नॉट कैथोड मतलब सिल्वर वाला केस चाहिए मुझे, और माइनस ई नॉट एनोड मतलब मुझे जेड एन प्लस टू वाला केस चाहिए। अब ज़रा दिमाग लगाओ, अब थोड़ा कॉमन सेंस की बात करते हैं। मतलब जो चीज़ मुझे चाहिए उसमें मेरे पास सिल्वर है और जिंक है, सिल्वर है और जिंक है, ठीक है। और सिल्वर मेरा पॉजिटिव आना चाहिए, जिंक मेरा निगेटिव आना चाहिए। इसका मतलब है कि इस वाली इक्वेशन से मैं इस वाली इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट कर दूं, तो जब सब्ट्रैक्ट करूंगा तो ये पोर्शन माइनस, ये पोर्शन प्लस और ये पोर्शन यहाँ भी प्लस हो जाएगा। अरे भाई इस माइनस से कहाँ पहुँच जाऊँगा, प्लस पे, इस प्लस से कहाँ पहुँच जाऊँगा, माइनस पे, इस माइनस से कहाँ पहुँच जाऊँगा, प्लस पे, ये हो जाएगा। अब ज़रा दिमाग लगाओ, अब थोड़ा सोचो, अब थोड़ा सोचो, अ, इस वैल्यू से आपने क्या किया, इस वैल्यू से आपने क्या किया, देखो कॉपर से कॉपर कैंसिल हो गया, ई नॉट कॉपर से ये कैंसिल हो गया प्लस माइनस की वजह से, ठीक है। अब यहाँ से आप साफ पता चल रहा है क्या निकलेगा, यहाँ से क्या निकलेगा, देखो 1.10 minus minus zero point four six is equal to, is equal to, अब ये आपका कैसा बन गया, पॉजिटिव, तो यहाँ क्या बन गया, ई नॉट ए जी वाला और माइनस ई नॉट जिंक वाला, आ रहा है कि नहीं। और गौर करो यही वैल्यू मुझे यहाँ चाहिए, सेम वैल्यू मुझको यहाँ चाहिए, चाहिए या नहीं चाहिए, समझ आया कि नहीं आया। तो मैंने क्या किया, दो इक्वेशंस बनाई, दो इक्वेशंस आपको साफ दिखाई दे रही हैं, एक इक्वेशन ये, दूसरी इक्वेशन ये। फिर मैंने देखा मुझे लाना क्या था, मुझे ये वैल्यू लानी थी, तो मैं किससे किसको सब्ट्रैक्ट करूं, ये कॉमन सेंस की बात थी, ठीक है। तो आपने ग्रीन वाले पोर्शन से ब्लू वाले पोर्शन को सब्ट्रैक्ट किया, उससे कॉपर हट गया क्योंकि मुझे आंसर में कॉपर नहीं चाहिए था। तो क्या बचा, सिल्वर प्लस बचा और जेड एन प्लस टू वाला केस बचा, यही मेरा आंसर होगा। Got the idea. ये क्वेश्चन देखो बेटा आपके सामने, the half cell reactions with their oxidation potentials are this and E naught oxidation दे रखा है इसका, ठीक है, और ए जी प्लस में दे रखा है ई नॉट ऑक्सीडेशन, ठीक है, दोनों के ऑक्सीडेशन पोटेंशियल दे रखे हैं। तो कह रहे राइट द सेल रिएक्शन। तो सबसे पहले तो सेल रिएक्शन लिखनी मुझको, क्या हो रहा है वहाँ पर एक्चुअल में। देखो बेटा, सबसे पहले तो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल को मैं रिडक्शन पोटेंशियल में कन्वर्ट करूंगा, उससे मुझे आइडिया लगेगा कि कौन सी रॉड ऑक्सीडाइज होगी कौन सी रिड्यूस होगी। तो देखो बेटा, ऑक्सीडेशन पोटेंशियल से भी हम जा सकते हैं, लेकिन आप एक ही मेथड रखोगे दिमाग में तो फायदे में रहोगे, कंफ्यूजन नहीं होगा। तो ई नॉट ऑक्सीडेशन से सबसे पहले मैं कहाँ जाऊँगा, ई नॉट रिडक्शन पे। इसके लिए मैं क्या करूँगा, इसमें एक माइनस से मल्टीप्लाई कर दूंगा, तो ये मेरा आ जाएगा minus zero point one three volt. इसके बाद बेटा ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा आपका ई नॉट रिडक्शन, क्योंकि ये दिया क्या ऑक्सीडेशन वाला दे रखा है, तो इसमें माइनस से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये हो जाएगा प्लस का ज़ीरो पॉइंट एट ज़ीरो वोल्ट। अब इन दोनों में लो वैल्यू किसकी है, ये वैल्यू लो है और ये वैल्यू आपकी हाई है। तो जो लो है उसका क्या होगा, उसका होगा ऑक्सीडेशन, वो रॉड गलेगी और क्या बनेगी, एनोड बनेगी। एक काम तो ये खत्म हो गया। तो फिर इसका क्या होना है, इसका रिडक्शन हो रहा है सिल्वर वाले का, ठीक है, और इसमें ये बन जाएगा आपका जा करके कैथोड। क्लियर हो गई बात। अब हमें लिखनी है राइट द सेल रिएक्शन।
ठीक है, सेल रिएक्शन लिखनी है तो जिसका ऑक्सीडेशन हो रहा है पहले वो लिख दो। तो Pb से कहाँ कन्वर्ट हुआ, Pb plus two, और दो इलेक्ट्रॉन इसने रिलीज कर दिए। ठीक है, ये तो ऑक्सीडेशन हाफ रिएक्शन होगी। अब ये जो दो इलेक्ट्रॉन इसने रिलीज किए, इसको कितने, किसने एक्सेप्ट किया, सिल्वर ने। तो टू ए जी ने दो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर लिए, तो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा आपका, टू ए जी निगेटिव, कुछ इस तरह की चीज़ बन जाएगी आपकी। समझ में आया क्या? होना यही है आपका, होना यही है, क्योंकि एक का ऑक्सीडेशन होना था, लेड का तो ऑक्सीडेशन हो रहा है और आपका सिल्वर का रिडक्शन होना है, तो वो दो इलेक्ट्रॉन कौन एक्सेप्ट कर लेगा, एजी, एजी जो है आपका एक्सेप्ट करेगा वो इलेक्ट्रॉन जा करके। थोड़ा सा कंफ्यूजिंग लगता है लेकिन ऐसा ही होगा वहाँ, क्लियर है, ऐसा ही होगा। या फिर आप सॉरी ये एजी प्लस है, दो इलेक्ट्रॉन लेकर के किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, एजी में कन्वर्ट हो जाएगा, सॉरी, ठीक है, एजी प्लस आयन दो इलेक्ट्रॉन लेकर के एजी में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये ऑक्सीडेशन हाफ रिएक्शन हो गई, ये रिडक्शन हाफ रिएक्शन हो गई, हो गई, सेल रिएक्शन का काम खत्म हो गया। अब अगली बात क्या कहता है, कैलकुलेट इट्स ईएमएफ। तो E naught cell, E naught cell आप खूब अच्छी तरह जानते हो क्या होता है, E naught cathode, E naught cathode minus E naught anode, यही तो होता है। अब आपको कैथोड पता है, कैथोड का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कितना है, कैथोड आपका ये रहा, ए ये वैल्यू कैथोड के लिए, ये वैल्यू उठा करके आप कहाँ पुट कर दोगे, यहाँ पुट कर दोगे। और एनोड की ये जो वैल्यू आप कहाँ पुट कर दोगे, एनोड की वैल्यू ले जा करके आप यहाँ पुट कर दोगे। खत्म बात, आंसर आ जाएगा आपका। समझ आया कि नहीं आया, आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर है। ये क्वेश्चन देखो बेटा आपके सामने, ये कह रहा है two half cells are this and this. एक तो एल प्लस थ्री से कहाँ गया एल पर, और एक एम जी प्लस टू से कहाँ गया एम जी पर, दोनों का रिडक्शन हो रहा है। The reduction potentials of these cells are this and this. तो रिडक्शन पोटेंशियल ई नॉट आपका ए एल प्लस थ्री से ए एल में दे रहा है कितना बेटा, ये ये दे रहा है minus one point double six, और इसी तरह से आपका इसमें दे रहा है एम जी वाले से E naught M G plus two से कितना, एम जी प्लस टू से एम जी, ये दे रहा बेटा, ये कितना दे रहा है minus two point three six, दोनों के रिडक्शन पोटेंशियल दे रहा है। कौन सी वैल्यू लो है, ये वैल्यू बेटा लो है, निगेटिव में ज़्यादा है ना, ये ज़्यादा निगेटिव है, लो हो गई। तो इसका क्या होना है, इसका होगा ऑक्सीडेशन, ये क्या बन जाएगा, एनोड बन जाएगा। यही सिखा रखा, बार बार यही करना है। ये वैल्यू हाई है, इसका क्या हो जाएगा, रिडक्शन हो जाएगा, और ये क्या बन जाएगा आपका, कैथोड डेवलप कर लेगा ये। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। अब कह रहा है calculate the cell potential, cell का पोटेंशियल निकालना है और सेल रिएक्शन लिखनी है, ठीक है। तो सेल रिएक्शन लिखना बड़ा आसान है, आपको करना क्या है, एम जी का तो ऑक्सीडेशन हो रहा है, तो एम जी क्या करेगा, एम जी प्लस टू बना लेगा, और दो इलेक्ट्रॉन इस तरह से रिलीज होंगे। क्लियर होगी बात? और आपका एल के साथ क्या होगा, ए एल प्लस थ्री आएगा, ठीक है। वो क्या करेगा, दो एल प्लस थ्री आएंगे, ये थ्री थे मान लो, तो यहाँ पर सिक्स कर लो, तो दो एल प्लस थ्री आएंगे, इन छः इलेक्ट्रॉन्स को एक्सेप्ट करेंगे और किस में कन्वर्ट हो जाएंगे, ए एल में कन्वर्ट हो जाएंगे। ये सेल रिएक्शन होगी आपकी। समझ आया कि नहीं आया? ये आपकी सेल रिएक्शन हो जाएगी। अब इसने कहा है इसका पोटेंशियल निकालो, तो आप बहुत अच्छी तरह से जानते हो क्या होता है, E naught cell, E naught cell is equal to E naught cathode minus E naught क्या एनोड। तो ई नॉट कैथोड कितना आएगा, कैथोड बन कौन रहा है, एल्यूमिनियम वाला कैथोड बन रहा है, तो ई नॉट कैथोड है माइनस वन पॉइंट सिक्स सिक्स और माइनस ई नॉट एनोड कितना है, माइनस टू पॉइंट थ्री सिक्स। ये माइनस इस माइनस को क्या बना देगा, प्लस बना देगा, आपका आंसर आ जाएगा। यहाँ से आपका आंसर आसानी से कैलकुलेट हो जाएगा। Got the idea? ये प्रॉब्लम देखो बेटा, ये कहता है calculate the EMF of the cell containing chromium and cadmium. एक क्रोमियम है और एक कैडमियम है, तो ये रिडक्शन पोटेंशियल, रिडक्शन हो रहा है तो रिडक्शन पोटेंशियल है, यहाँ भी रिडक्शन हो रहा है तो रिडक्शन पोटेंशियल है। कैसे पता चला? अरे प्लस थ्री है और यहाँ पर कितना है, जीरो, यहाँ प्लस टू है, यहाँ कितना है, जीरो, तो प्लस टू से जीरो और प्लस थ्री से जीरो, इसका मतलब रिडक्शन हो रहा है, तो दोनों रिडक्शन पोटेंशियल है। तो कह रहा है आप, अ, जो है ई एम एफ बताओ, तो बिल्कुल सरल होता है ये, E naught cell is equal to E naught cathode minus E naught क्या एनोड, ये होता है, ठीक है। तो आप जरा दिमाग लगाओ, इन दोनों में ये वैल्यू क्या है, लो है, क्या है ये, लो वैल्यू है। अगर ये लो वैल्यू है तो इसका क्या होगा, ऑक्सीडेशन होगा, और अगर इसका ऑक्सीडेशन होगा तो ये रॉड गलेगी, और अगर ये रॉड गलेगी तो ये क्या बन जाएगी, एनोड बन जाएगी। इसके बाद आओ, इसमें ये वैल्यू कैसी हाई है, तो इसका क्या होगा, रिडक्शन होगा, तो ये क्या बन जाएगी, ये बन जाएगी आपकी कैथोड। क्या बन जाएगी, कैथोड बन जाएगी। अब वैल्यू पुट कर देता हूँ, ई नॉट कैथोड कितना है, minus zero point four zero minus ये कितना, minus zero point seven four, ये माइनस इस माइनस को प्लस कर देगा और आपका फाइनल आंसर आ जाएगा। Got the idea, simple. देखो बेटा ये कंसेप्ट है, to predict whether a metal reacts with acid to give hydrogen gas और नॉट। क्या चीज़ है मैं बताता हूँ। जैसे ये आपका एसिड है मान लो, क्या चीज़ है ये, एसिड है, इसके अंदर क्या है, एसिड है, ये रहा एसिड आपका, क्लियर है, ये आपका एसिड है। और इसमें आप कोई मेटल रॉड डाल रहे हो, आपने कोई भी मेटल रॉड ये ले ली, ये मेटल रॉड है, क्या है ये, मेटल रॉड, मेटल रॉड। अब जैसे आप मेटल रॉड डालोगे तो इसके अंदर से गैस निकल सकती है बाहर, ये गैस निकल सकती है, हाइड्रोजन गैस जो है आपकी रिलीज हो सकती है या नहीं भी हो सकती, वो डिपेंड करता है। तो यही क्वेश्चन पूछ रहा है, ये हमें कैसे पता चलेगा कि कोई मेटल रॉड हमने एसिड के अंदर डाली और उसमें हाइड्रोजन गैस निकलेगी या नहीं निकलेगी। तो एक केस तो ये है कि मैं उसमें एसिड में रॉड डालूं फिर चेक करूं गैस निकल रही है या नहीं निकल रही, तो ये तो बड़ा बेकार का, हम्म, कंसेप्ट हो जाएगा, काफ़ी काम हो जाएगा इसके अंदर, महँगा पड़ेगा। उससे सरल तरीका है कि आपको इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज़ पता है, सभी को पता है इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज़। ऊपर जो है इसमें जो है रिडक्शन पोटेंशियल्स के इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिखा जाता है इसको, रिडक्शन पोटेंशियल के इंक्रीजिंग ऑर्डर में, मतलब यहाँ पर निगेटिव वैल्यूज़ होती हैं, फिर यहाँ पर आपका हाइड्रोजन आता है उसका रिडक्शन पोटेंशियल जीरो होता है, फिर इसके नीचे की जो मेटल है वो कैसी होती हैं, पॉजिटिव रिडक्शन पोटेंशियल वाली होती हैं। यही तरीका तो है। तो इंक्रीजिंग ऑर्डर में इस तरह से लिखते हैं हम रिडक्शन पोटेंशियल के। तो सभी को पता है वो सारे के सारे मेटल जो हाइड्रोजन के ऊपर लिखे हुए हैं उनके रिडक्शन पोटेंशियल निगेटिव है, वो सारे के सारे आपको हाईली एक्टिव मिलेंगे। समझ में आया? ये सारे कैसे मिलेंगे? हाईली एक्टिव, हाईली एक्टिव। इनमें से आपने कोई भी रॉड अगर एसिड के अंदर डिप करी तो वहाँ हाइड्रोजन गैस निकलेगी ही निकलेगी। लेकिन जो आपने मेटल हाइड्रोजन के नीचे देखे हैं वहाँ पर, वो लेस रिएक्टिव हैं, वो उतने रिएक्टिव नहीं हैं, वो इलेक्ट्रॉन इतनी जल्दी लूज नहीं करते हैं। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट बात क्या है, हाइड्रोजन के ऊपर जितने भी मेटल हैं वो एसिड के अंदर डिप करने पर क्या करते हैं, हाइड्रोजन गैस रिलीज करते हैं। और हाइड्रोजन से नीचे जितने भी हैं आपके मेटल्स, ये क्या करते हैं, ये एसिड के अंदर डिप करने पर हाइड्रोजन गैस को रिलीज नहीं करते हैं। तो जैसे ही आपसे कहे कोई भी रॉड दे दे, मान लो जिंक की रॉड दे दी, पूछा बताओ इसको अगर एसिड में डिप किया तो हाइड्रोजन गैस रिलीज होगी या नहीं होगी, तो आप कुछ मत करो, आप सीधे लिस्ट पे जाओ अपनी इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज, इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज जो है आपकी ई सी एस, उस पे जाओ और चेक करो कि जो रॉड दे रहा है वो आपकी कहाँ पर है, क्या वो आपकी इस रेंज में आ रही है या फिर वो आपकी नीचे वाली रेंज में आ रही है। अगर जीरो से नीचे है मतलब हाइड्रोजन के नीचे सिचुएटेड है तो कह देना कि ये हाइड्रोजन गैस रिलीज नहीं करेगी, और अगर यही चीज़ आपकी ऊपर है, जीरो के ऊपर है, तो ये हाइड्रोजन गैस रिलीज करेगी। Got the idea? Simple concept है, कुछ भी नहीं इसके अंदर। ये कंसेप्ट है बेटा with the help of electrochemical series. किसका यूज़ करना हमें? हमें यूज़ करना इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज का यूज़ करना है। इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज का यूज़ करूँगा और ये बताऊँगा कि कोई भी रिडॉक्स रिएक्शन स्पॉन्टेनियस है या नहीं है। स्पॉन्टेनिटी का मतलब होता है नेचुरल, नेचुरल।
नेचुरल का मतलब होता है या तो मैं एक बार फोर्स अप्लाई करूँ और वो रिएक्शन अपने आप चलती रहे, कोई भी चीज़ है वो अपने आप होती रहे फिर, या फिर जो है हमें उसको शुरू करने की ज़रूरत नहीं है, वो नेचुरली अपने आप हो रही है। जैसे पानी जो है हाइट से नीचे की तरफ अपने आप फ्लो करता है, करता है कि नहीं, स्पॉन्टेनियस प्रोसेस है। जैसे मान लो ये हाइट है आपकी, यहाँ से जो वाटर का फ्लो है अपने आप नीचे आएगा पानी, हमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन अगर आप चाहते हो कि ये यहाँ से ऊपर जाए तो फिर आपको मोटर लगानी पड़ेगी। कमर समझ में आ गई बात? तो जो नेचुरल हो रहा है जिसमें हमें एक्सटर्नल एजेंसी की ज़रूरत नहीं है, मोटर की ज़रूरत नहीं है, तो उसको, उस प्रोसेस को बोलते हैं स्पॉन्टेनियस प्रोसेस। तो बहुत सारी ऐसी केमिकल रिएक्शंस होती हैं जिसमें हमें एनर्जी देने की ज़रूरत नहीं है, सेल रिएक्शन अपने आप होती रहती हैं, उसको स्पॉन्टेनियस बोलते हैं। तो अब इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज़ की हेल्प से हम कैसे पता कर सकते हैं कि जो दी हुई रॉड है इनसे जो मैं इलेक्ट्रोकेमिकल सेल बनाने जा रहा हूँ वो लगातार मुझे करंट अपने आप देगा या नहीं देगा। इसका बड़ा सिंपल मेथड है, वो ये है कि आप उस सेल का सेल रिएक्शन जो है, सेल निकालो, ई not cell निकाल लो। क्या निकालो? E naught cell. E naught cell क्या होता है? E naught cathode minus E naught anode. अगर ये वैल्यू क्या आ जाए पॉजिटिव, अगर ये वैल्यू पॉजिटिव आ जाए तो आपका सेल बनेगा, और सेल बनेगा तो वो स्पॉन्टेनियस होगी, ठीक है, वो रिडॉक्स रिएक्शन कैसी होगी? स्पॉन्टेनियस होगी। और अगर आपका ई not cell zero आ जाए, अगर ई not cell क्या आ जाए, जीरो आ जाए, तो आपका सेल ही फॉर्म नहीं होना, तो कोई केमिकल रिएक्शन वहाँ होनी नहीं है। और अगर आपका cell not E naught cell कैसा आ जाए, निगेटिव, तो आपका वो सेल फॉर्म नहीं होगा। ई not cell zero और माइनस वन पे कोई काम नहीं करेगा, नॉन स्पॉन्टेनियस होगा। लेकिन जैसे ही ई not cell कैसा या पॉजिटिव, वो स्पॉन्टेनियस हो जाएगा, वहाँ पर सेल रिएक्शन आपको देखने को मिलेगी, सेल बनेगा, एनर्जी मिलेगी। Got the idea? तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट था कि हम कैसे प्रेडिक्ट करें कि कोई रिडॉक्स रिएक्शन स्पॉन्टेनियस है या नहीं है। तो आप क्या करो, उसका ई not cell निकाल लो। ई not cell निकालने पर अगर पॉजिटिव वैल्यू आ जाए, स्पॉन्टेनियस कह देना, नेचुरल है, लगातार एनर्जी आपको मिलेगी बिना किसी एक्सटर्नल एजेंसी के। और अगर ई not cell आपका जीरो आता है या निगेटिव आता है तो फिर आप क्या कहेंगे, ये सेल फॉर्म नहीं होगा, और अगर फॉर्म भी हो गया तो फिर ये आपको कोई भी करंट नहीं देगा। Got the idea? Thank you very much.